हमने हजारों बार सुना है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और वो भी पता नहीं किस किस के मुंह से। पर सवाल ये आता है कि जिस देश में लड़कियों का ही व्यापार होता है, वहां पर बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का क्या मतलब? जिस देश में लड़कियों से धंधा करवाया जाता है, वहां बोला भी क्यों जाता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ? इसलिए कि उन्हें बाद में सेक्स रैकेट में ढकेला जाए। नमस्कार, स्वागत है आपका Janta Junction में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। आए दिन सेक्स रैकेट पकड़े जाने की खबरें आती है। वैसे ही मध्य प्रदेश के इंदौर में पुलिस ने एक सेक्स रैकेट का भांडा फोड़ा है। दरअसल ये लोग सेक्स रैकेट व्हाट्सएप के जरिए चलाते थे और इन्होंने होटल को अपना अड्डा बना रखा था। इसमें शामिल दो आदमी कमल और कुलदीप सेक्स रैकेट से हटके एक और अलग ही खेल खेल रहे थे। ये लोग उन लड़कों को लड़कियां देते थे जिनकी शादी नहीं हो रही होती थी, जिनको शादी के लिए लड़कियां नहीं मिल रही होती थी, और बदले में वो लड़कों से मोटी रकम लेते थे। और तो और लड़कों से पैसा लेने के बाद शादी के कुछ दिन बाद लड़कियों को वापस भी बुला लेते थे। इस मामले में पुलिस ने 12 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें होटल के मैनेजर, 3 ग्राहक और 5 लड़कियां शामिल हैं। इस केस की पुष्टि एडिशनल एएसपी प्रशांत चौबे ने की। उन्होंने कहा कि आरोपियों को रिमांड ले जाया जा रहा है और उनसे पूछताछ की जा रही है। गुरुग्राम से भी एक ऐसा ही केस आया है, जहां स्पा चलाने के नाम पर सेक्स रैकेट चलाया जा रहा था। दरअसल एक व्यक्ति उस स्पा में कस्टमर के तौर पर गया और वहां उसने देखा कि वहां की महिलाएं सेक्स रैकेट ट्रेड में इन्वॉल्व हैं और उन्हें पुलिस को इस बात की जानकारी दी। पुलिस ने इसमें 8 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें एक मैनेजर और 7 महिलाएं शामिल हैं। राजकोट की पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया जो कि झारखंड का निवासी था और राजकोट में सेक्स रैकेट चला रहा था। उस व्यक्ति का नाम राकेश कुमार अलियास अजय सिंह है। उसकी उम्र 32 साल की है। उसे पुलिस ने झारखंड के कोडरमा में पकड़ा। इसमें एक मुंबई से आई लड़की को भी रेस्क्यू किया गया है। पुलिस ने जब राकेश से पूछताछ की तो उसने बताया कि वो ये रैकेट ऑनलाइन चलाता था। चेन्नई में 2 लड़कियों को रेस्क्यू किया गया, जिन्हें इस सेक्स रैकेट में जबरदस्ती लाया गया था और पुलिस ने 2 आदमियों को भी गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक वो 2 लड़कियां मॉडल हैं और उन्हें दिल्ली से फिल्म में काम करने का लालच देकर बुलाया गया था। पुलिस को एक गुप्त सूचना मिली कि उन 2 लड़कियों को जबरदस्ती एक होटल में रखा गया है। तब पुलिस ने वहां रेड मारी और 2 लड़कियों को बचाया और 2 आदमियों को गिरफ्तार किया। 2 आरोपी और थे जो कि पुलिस से बच के भागने में सफल रहे। पुलिस को दोनों आरोपियों ने बताया कि वो लड़कियों को फिल्म का वादा करके लाए थे। पुलिस अभी वो 2 आरोपियों की तलाश में है। ये जितना भी केस हम अभी आपको बताएं ये बहुत कम है। ऐसा बहुत सा केस आता है और कुछ तो सामने भी नहीं आ पाता। उन औरतों की जिंदगी यही बन के रह जाती है। अब जो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बोलते हैं वो जरा ये केसेस के बारे में जरूर सोचेगा और फिर बोलिएगा ये लाइन। इसी के साथ देखते रहिए Janta Junction. हमें Youtube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें, Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहे तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पे डोनेशन दें। धन्यवाद।